मैं गायक राजू राज्यादो प्रताफगड की पावंधरा से एक राश्टी कजरी भेज रहा हो साथियों ये रामसेवक बिराविजिक अदलाबाद खुंडा प्रताफगड जिनकी देख रेक में कैसे छूट रही है और इसके साथ साथ हमारे भारत के सपूतों ने बहुत से सी माताएं थी जिन्होंने अपनी कोख का बलिदान किया साथियों लेकिन कहना है गीत के माध्यम से कि धारती माता तोरे लाला नावा धारती माता तोरे लाला नावा जूले रोजे जूला नावा ना रोजे जूला नावा ना कि धारती माता तोरे लाला नावा धूले रोजे जूला नावा ना कि धारती माध्यम सेजे जूला ना नावा नावा धूला ना तोहार ललंकी कि रहल मै भगत सुभास चंद्र से खाराजी राले भीर जावना किसा नवा किसा नवा जाये ना ही वतना मा जुले रोजे जुला नवा जब जब इस देश पे संकट आया है बाबू जी तब तब ऐसे बीर ऐसे ऐसे सपूत हमारी इस धरती माता की याचल में समा गए है क्योंकि कहा जाता है कि मा तो मा होती है साथियो पीड़ा बहुत सेना पड़ता है लेकिन पूत वही होता है जो मा के सच्चे कामों को सरदा की रूप में बगल देता है लेकिन कहना है क्या कि जब जब बड़ी भी पदा भारी कि कोखिया दिहली नत्यागे मतारी कि जब जब पड़ी भी पदा भारी कोखिया दिहली नत्यागे मतारी कही के इस कही के भेजली रखिया सनवा कोही के फेजली रखिया सानामा धूले रोजे धूला नवाना आज के नोजमानों के लिए एक संदेश है बाबुजी वो संदेश क्या है मैं अपनी कलम के गीत से लिख करके आपको संदेश देने का काम कर रहा हूँ यह जीसमें की मैं खुद एक सिपाही हूँ और आज इस भारत के धरा पर भारत की भब्य भूमी धरा पर ये गीत लिखने का काम लोगों को जगाने का काम करते हूँ लेकिन इस कजरी के माद्धम से अंतिम लाइन में कहना क्या है यादव राजे कलम के गीतिया धरती माता से लागल पीरितिया यादव राजे कलम के गीतिया धरती माता से लागल पीरितिया सारे देश में घूम के चले आएंगे लकिस सबसे सुन्दर सायद है कि हमारा भारत कितना सुन्दर लगता है लेकिन कहना है कि भारत केपा सुन्दर पनावा भारत केपा सुन्दर जोनावा जूले रोज जूला नवाना कितना है जूला नवेला